जैहिन स्वागत है आप सभी का कैसे हैं आप सभी उमिद है कि सभी बहुत ही ज़्यादा सवस्थ होंगे और यहाँ पर जो आपकी एसी के नई विकेंची आचुकी है टोटल 236 पदों पर उसके तयारी में जबर्दस तरीके से आप लग गए होंगे यहाँ पर सबसे पहला जो हमारा important step होता है एसी के बरती के लिए वो है आपके offline form को apply करना तो यहाँ पर आज की इस वीडियो में आपको पूरी जानकरी बताने वाले हैं कि इस एसी के बरती के जो offline form है वो कैसे आपको fill करने हैं और इतना हमारा विश्वास कीजिए कि जैसे आ आप apply करेंगे तो जो आपका admin card है 100 नहीं बलकि 200% आपका वापिस आएगा तो यहाँ पर जो आपके form को fill करने की पूरी प्रोसेस है वो आपको हमें इस वीडियो में बता देंगे इसके अलावा जो बरती के पूरी जानकरी है अगर वो आपने नहीं देखी है तो वीडियो के description में link का आपको मिल जाएगा वहां से बरती के पूरी जानकरी है वो आप चेक कर पाएंगे सबसे पहले हम बात करते हैं कि इस बरती के जो form है इसको fill करने के लिए आपको कौन कौनशे document की जरूत रहेगी तो सबसे पहले देखिएगा यहाँ पर यह जो आपके दो envelope है य इसके अंदर अपने form अपने सबी document आपको जो है अंदर डाल कर आपको दी हुए address पर भेजना होगा इसके अलावा यहाँ पर यह जो आपका envelope है वो आपका self address envelope जिसके उपर देखिएगा यह जो आपका complete address है वो आपको लिकर भेजना होगा और इन सब के अलावा यहाँ पर देखिएगा यह जो आपके कुछ से pages हैं यह आपके form के रहने वाले हैं जिनका print out आपको लेना है और form आपको fill करना है तो form fill आपको कैसे करना है चली step by step आपको बताते हैं यहाँ पर देखिएगा आपके offer form को fill करने से पहले कुछ जो आपके important instruction है वो आपको बता देते हैं सबसे पहले देखिएगा अगर EAC में आप किसी भी post के तयारी कर रहे हैं अगर आपको हर post का special batch याफ इस special notes आईए तो यहाँ पर आपको whatsapp नमबर दिया गया है नवाशनी 306 3826 यहाँ पर आप whatsapp पे contact कर सकते हैं और EAC के हर post के special batch या special notes आपे ले सकते हैं यहाँ पर जो आपका सबसे पहला important point है वो है आपके offer form को fill करने की date यहाँ पर जो आपके form की starting date रहेगी वो है 22 April 2023 और यहाँ पर जो last date है वो है आपकी 12 मई 2023 कहने का मतलब है कि जो आपको form fill करन है वो इस तरीकी से करना है कि वो या तो आपका 22 April 2030 इस date को या फिर इसके बाद पहुंचे और 12 में 2030 इस date तक या फिर इस date से पहले आपका दी हुए address performer पहुंच जाए ओके अब हम बात करते हैं कि जो आप form fill करने वाले हैं उस form के साथ यहां पर ऐसे कौन कौन से important document है जो कि साथ में आपको अटेस करने है डोकुमेंट बताने से पहले यहां पर आप याद रखिएगा कि जितने भी आपकी document है वो सभी के सभी आपको self attested करने होंगे self attested का मतलब यह है कि जितने भी आपके document है उनके photocopy साथ में आपको लगानी है और उन photocopy के उपर यहां पर जो आपके खुद के signature आपके खुद के sign है वो आपको करने होंगे यह सबसे आपका important point रहेगा यदि हम बात करें document के बारे में तो सबसे पहले यहां पर आपको check करना है कि जो आप post का form apply कर रहे हैं उसकी essential qualification क्या है सबी post के जो essential qualification start होती है वो है आपके 10th class से अगर यहां पर आपके 10th class qualification है तो उसको add कीजिएगा अगर उसकी higher qualification मांगी गई है तो आप वो add कीजिएगा तो यहां पर जितने भी आपके education qualification के certificate हैं जैसे के 10th class plus two class वो आपको लगानी है इसके बाद यहां पर जो आपका domicile है वो साथ में आपको लगाना है जो आपका आधर काड है वो साथ में आपको लगाना होगा इसके बाद यहां पर आपके बहुत सारी ऐसी post है जिने में आपका experience मांगा गया है तो जो आपके experience के certificate है उसकी photo copy भी आपको साथ में लगानी है जो आपका pen card है उसके photo copy साथ में आपको लगानी है यह दिया आपर reserve category से बिलोंग करते हैं जैसे कि SC, ST, OVC, physical handicap, ex-serviceman, EWS या फिर sports person या फिर अन्य कोई भी अगर आपकी reserve category है तो यहां पर जो आपका cast certificate है वो साथ में आपको लगाना होगा इन सब के अलावा यहां पर वीडियो के starting में आपको मनें बताया था कि एक खुद के address का दोली भाफा है वो भी साथ में आपको लगाना होगा जो कि आपको registered करना है अब registered कैसे करना है वो भी बताने वाले हैं यहने सब के अलावा यहां पर देखिए आपकी खुद की दो जो फोटो है self-attention करके form के साथ आपको अलग से भीजनी है और फोटो के पीछे आपका नाम आपका father name यह आपको जरूर मेंशन करना है तो यह सबी वो आपके important document है जो कि form के साथ आपको लगाने है और भीजनी है इसके बाद देखेगा यहां पर जो और आपका एक important point है कि यहां पर आपके बहुत सारी ऐसी post है जो कि आपकी 1ATC और आपकी 2ATC में out की गई है तो यहां पर आपको याद रखना है अगर आप cook, CCIN की civilian cutting instructor, LDC, Tinn Smith, Barber, Treatment Mate यान की labor अगर इनका form आप अप्लाई करने वाले हैं तो form आपको 2ATC के ads पर भीजना है यदि आप MTS चोकिदार, CMD, Civil Motor Driver या फिर Fire Engine Driver, Fireman, Cleaner, Vehicle Mechanic, Painter और Carpenter अगर इन post का form आप अप्लाई करने वाले हैं तो यहां पर आपको 1ATC के जो address है इसके उपर form आपको भीजना होगा तो यह जो important point है बिल्कुल आप याद रखिएगा और यहां पर देखेगा आपको सबसे ज़्यादा एक बात और याद रखनी है कि सिर्फ आपको एक हीटेड का form अप्लाई कीजिएगा ऐसा भी नहीं करना है कि 180 में एक form, 280 में एक form चाहे आप किसी भी स्टेशन में form अप्लाई करें मतर एक हीटेड का जो form है वो आपको अप्लाई करना है अगर एक से ज़्यादा application form आप अप्लाई करते हैं तो वो आपका receptor कर दिया जाएगा यह बात आपको याद रखनी है अब यहाँ पर दिखेगा यह है आपके application form का पहला page सबसे पहले यहाँ पर आपको क्या करना है कि इस कोलम में आपको खुद की Photoshop कानी है और उस फोटो के उपर खुद की sign आपको करने होंगे इसके बाद यहाँ पर आपकी post का नाम आपको लिखना है आपका name जो कि सिर्फ आपके 10th class के recording ही होना चाहिए फिर आपका mobile number याद रखिएगा जो आपका mobile number है जो email ID है वो आपको वहीं फिल करनी है जो फिल हाल में आपकी चालू है त्योंकि यहाँ पर जो आपका call letter होगा उसकी जानकरिया आपको mobile number पर मिलेगी और जो call letter है उसकी soft copy आपके email पर भेजी जाएगी इसके बाद आपका आधर number आपको बताना है आपका father name बताना है आपके date worth बतानी है फिर यहाँ पर पूरा address आपको लिखना है यहाँ पर सबसे पहले आपको लिखना है communication address यह जो आपका communication address है वो आपको वहीं fill करना है जहाँ पर फिल हाल में आपसे बरती के दोरान communication किया जासके इसके बाद यहाँ पर यह आपका जो है permanent address है जहाँ का आपका domicile है वो address आपको fill करना है इसके बाद जो आपकी post की essential qualification है वो आपको fill करनी होगी then यहाँ पर दिखे आपकी जो qualification के details हैं वो आपको fill करनी है सबसे पहले आपकी certificate के उपर serial number लिखा होता है वो आपको यहाँ पर लिखना होगा यहाँ पर एक दो S&N नहीं लिखना है वो आपका S.A.R. number होता है SAR नुमर आपका जो सेंट्विट के उपर लिखा होता है वो आपका यहाँ पर लिखना होगा आपके क्योलिफिकेशन 10th कलास आपके स्कूल का नाम बोर्ड का नाम आपकी परसंटेज और रिमाक्स में आपको लिखना है पास इसके बाद यहाँ पर आपका जंडर मेल फीमेल वो आपको बताना है यहाँ पर आपके कर्टेगरी बतानी है और यहाँ आप एक्सरिशमेन है तो आपको यहाँ पर जो अपना डाटा फिल करना होगा इसके बाद यह है आपका नेक्स्ट पेज यहदर आप पाई फीजिकल हैं तो आपको जान कर यहां पर फिल करनी होगी यहदर आपई employment ECD में registered हैं तो आपको बताना होगा यहां पर अगर आप government employee हैं तो आपको यहां पर बताना होगा उसके बाद दीखेगा यहाँ पर आपको चोईस बरनी है कि आपका जो स्टेशन है कौन सा स्टेशन जहाँ पर आप जोइनिंग करने वाले हैं अपने सिलक्षन के बाद यहाँ पर कुछ आपकी ऐसी पोस्ट हैं जैसे कि for example fireman तो यहाँ पर आपकी स्टेशन के जानकरी notification में नहीं दी गई है यहाँ पर साइड में आप लोग देख भी सकते हैं जो आपके स्टेशन है जो आपकी पोस्ट लिए दिये गए हैं वो आप notification में चेक कर लीजिएगा आपका place आपकी signature आपको करने होंगे और यहाँ पर आपको क्या करना है यह जो आपके document साथ में लगाने आपको हमने बता दिये अब यहाँ पर कितनी document आपकी photocopy साथ में लगेगी form के साथ उसके नंबर एक दो तीन वो आपको बताने हैं जैसे कि 10th class, domicile, आधरा card, pen card यह सब कुछ आप कितनी नंबर लगाने वाले हैं वो नंबर आपको आपको यहाँ पर लिख देना है उसके बाद देखिएगा यहाँ पर यह जो आपका next page है यह आपको form के साथ नहीं भीजना है बलकि जो आपका बाहर का लिखाफा है उसके साथ यह आपको page भीजना है इसको आप कैसे भेज़ेंगे तो देखिएगा यहाँ पर यह जो आपके line दी गई है इस line से यह page आपको cut करना है cut करने के बाद कैसे आपको भेजना है देखिएगा तो यहाँ पर देखिएगा यह है आपका self address का जो लिफाफा है उससे दूसरा लिफाफा जिसके अंदर सभी document आपको भेजने है अब यहाँ पर आपको क्या करना है यह जो आपका page है इस तरीके से आपको इसकी cutting कर लेनी है और यहाँ पर इस लिफाफे के ऊपर यह आपको जो है इस तरीके से चिपका देना है जिसमें सबसे पहले आपको उपर अपनी post का नाम यहाँ पर अपने signature यहाँ पर आपका address और यहाँ पर percentage आपको लिखनी है सबसे important point आपको याद रखना है कि यहाँ पर अगर आपके 50% से कम number है तो वो आपको लाल pen से यह दिया आपकी account से 60 के बीच में है तो blue pen से और अगर 61% से above आपकी percentage है तो वो आपको black pen से लिखनी है और यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ जो आपके matriculation यानि के 10th class के percentage है वही आपको यहाँ पर mention करनी होगी और आपके इस लिफाफे के उपर यह page आपको चिपका के साथ में आपके सभी document form आपको भेज़ देना होगा इसके बाद यह जो आपका next page है यह सिर्फ आपका format test activate का AWS के लिए यह आपको खाली चोड़ना है यहाँ पर इसके बाद नीची आएगा और नीची आने पर यह दिया आप एक्स रिश्मेन है और अपनी category के under form apply करने वाले है तो यह जो आपका undertaking form है आपको भरना होगा signature date place आपको यह पर लिखनी होगी इसके बाद अगर आप सिर्फ जो OBC वाली candidate है अगर OBC category आपकी है तो यह जो declaration form है आपको fill करना होगा जो OBC वाली candidate है उनको यहाँ पर जो आपका पूरा data है अपने signature के साथ आपके नाम के साथ वो आपको यहाँ पर undertaking form के साथ है भेज देना होगा इसके बाद यह जो आपका next भेज रहेगा वो है आपका admin card का सबसे पर यहाँ पर photo आपको चिपकानी है और यह भी आपको खुद के sign करके attest करनी है सिर्फ यहाँ पर आपको चार ही चीज़े fill करनी है सिर्फ आपका name आपका father name आपके date worth और आपकी category और यहाँ पर जो sign है खुद के वो आपको कर देने है यहाँ पर याद रखेगा यह जो आपका admin card है दोनों ही आपके duplicate की रूप में आपको भीजने होंगे यहाँ पर जो आपका second admin card का column है इसमें भी आपको same चीज़े fill करनी है नाब, father name, date worth, category और खुद की sign यहाँ पर photo आपको साथ में शिपका देनी है self-attested करने के बाग और यह जो आपका last का page है यह सिर्फ आपका physical handicap के लिए अगर physical handicap आपक है तो यहाँ पर यह जो form है उसका format आपको भरना होगा साथ में आपको भेजना होगा तो यहाँ पर देखिएगा जो आपके other candidate है उनको यह जो page है वो आपको फिले नहीं करना है ओके अब इनके साथ में आपको जो एक और आपका envelope जो आपको starting में हमने बताये था यह है आपका self address envelope जिसके उपर आपको क्या करना है यहाँ पर आपको to लिखने के बाद आपका name, father name आपका village या फिर city, तसील district आपका जो पूरा address है वो आपको साथ में भेज़ देना है और यहाँ पर इसके उपर आपको 25 रुपे के dark ticket है वो साथ में आपको लगाने है या फिर आप क्या कर सकते है dark खाने में जाईएगा वहाँ पर आपको यह बोल देना है कि हमें अपने खुद के address पर इस address पर यह जो लिफाफा है वो register करवाना है तो वो आपका register कर देंगा या फिर आपके जुट्टी कर ठेस के उपर लग जाएगी तो यह भी आपका जो है register माना जाएगा तो यह पूरी process आपके form को fill करनी की, जो हम पर आपके document है, आपके form fill आपकी date है form को कैसे fill करना है आपको क्या कुछ आथ में attach करना है पूरी जानकरी आपको हमने बता दी है तो उमीद है कि आपको जो जानकरी यह समझे में आ गई होगी और हमें पूरा विश्वास है कि form में कोई mistake आप नहीं करेंगे form आपका 100% वापिस आ जाएगा ओके, तो यह थी जानकरी अगर आप EAC के तैयारी कर रहे है notes वगर आपको चाहिए तो आपको whatsapp नमर दिया है यहापर आप whatsapp पे content कर दीजिएगा आपको batch notes वगरा सब कुछ के जानकरी दे दी जाएगी आगे हर प्रकार के update के लिए चलों सब्सक्राइब जरू कर लीजिएगा, जुड़ा रहेगा, जय है